भजन सहिता अध्याय 41 क्या ही धन्य है वे जो कंगाल की सुद्धी रखता है विपत्ती के दिन यहौवा उसको बचाएगा यहौवा उसकी रक्षा करके उसको जिवित रखेगा और वे प्रित्वी पर भाग्यवान होगा तु उसको शत्रूओं की इच्छा पर न छोड़ जब वे व्यादी के मारे शया पर पड़ा हो तब यहौवा उसे संभालेगा तु रोग में उसके पूरे बिच्छाने को उलट कर ठीक करेगा मैंने कहा ही यहौवा मुझपर अनुग्रे कर मुझको चंगा कर क्योंकि मैंने तो तेरे विरुद पाप किया है मेरे शत्रूओं यह कहकर मेरी बुराई करते है वे कब मरेगा और उसका नाम कब मिटेगा जब वे मुझसे मिलने को आता है तब वे वियर्थ बाते बगता है जबकि उसका मन अपने अंदर अधरम की बाते संचाय करता है और बाहर जाकर उनकी चर्चा करता है मेरे सब बैरी मिलकर मेरे विरुद काना फुसी करते हैं वे मेरे ही विरुद होकर मेरी हानी की कलपना करते हैं, वे कहते हैं इसे तो कोई बुरा रोग लग गया है, अब जो यह पढ़ा है तो फिर कभी उठने का नहीं, मेरा परम मित्र जिस पर मैं भरोसा रखता था, जो मेरी रोटी खाता था, उसने भी मेरे विरुद लात प्रंतु हे यहवा तू मुझ पर अनुग्रे करके मुझ को उठा कि मैं उनको बदला दू मेरा शत्रू जो मुझ पर जैवंत नहीं हो पाता इससे मैंने जान लिया है कि तू मुझ से प्रसन है मुझे तो तू खराई से संभालता और सरवदा के लिए अपने समुक स्थिर करता है इसराइल का परमेश्व यहवा आदी से अनंत काल तक धन्य है आमीन फिर आमीन